जो पंचायत का इलेक्शन है, मैं उसमें उम्मीदवार खड़ा हुआ हूँ। मुझे
चाहता हूँ इस चैनल के माध्यम से कि हमारे जो ज़फ़र सर हैं, जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, इनको वोट एंड सपोर्ट करें।
अस्सलाम वालेकुम व आदाब। मैं पिछली बार भी एक वीडियो में बताया कि जो मटेरियल का पैसा है, मैंने पिछली बार भी एक वीडियो बनाई थी, मटेरियल और मशीनरी का पैसा जो 2023 का हमारा बकाया है, मैं एडमिनिस्ट्रेशन से और ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो पैसा गरीब लोगों को जल्दी से जल्दी मिलना चाहिए, क्योंकि हमें 2024 में जो काम आए हैं उनको काम, उन कामों को चलाने के लिए हमारे पास पैसा नहीं, गरीब आवाम के पास पैसा नहीं है। इसलिए मेरी पुरज़ोर अपील है हमारे एडमिनिस्ट्रेशन डीसी साहब डोडा से और ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर से मेरी रिक्वेस्ट है, तमाम पंचायत की तरफ से मेरी उनसे पुरज़ोर अपील और रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी मटेरियल का पैसा हम लोगों और गरीब लोगों तक पहुंचाए। दूसरी बात यह है कि आपको पता है पिछले पिछले सात सालों में से मैं खड़ा हूं इस पंचायत के लिए, पंचायत गरीब आवाम के लिए खड़ा रहता हूं, हर जगह बात करता रहता हूं, जहां जहां पे भी जो भी मसला होता है मैं उसके लिए तैयार रहता हूं। ग्राम सभा जब भी हुई मैंने चीख चीख के बोला कि हम लोगों को सौ दिन का रोज़गार क्यों नहीं मिलता है। जब सेंट्रल गवर्नमेंट सेंटर सरकार देती है, सौ दिन का रोज़गार देती है, तो हम लोगों को क्यों नहीं मिलता है। इसलिए मैंने काफ़ी टाइम से बात की, काफ़ी बहुत पहले से भी मैं बता रहा हूँ, मगर अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं हुई। आप जानते हो हमारी पंचायत में क्या हो रहा है, क्या नहीं हुआ है। पिछले पचास साल हो गए हमारी इस पंचायत में, हमारी पंचायत कुरधार में डेवलपमेंट क्यों नहीं है, हमारे पक्के रास्ते क्यों नहीं है, हमारे इलाके में पानी की कमियां हैं, बिजली की कमियां हैं। अगर बिजली है तो यहाँ पर ये जो तानाशाह तानाशाह बैठे हुए हैं यहाँ डी डिपार्टमेंट के, हमको अभी तक लोगों को, गरीब लोगों को जो है बिल जो आता है वो 500-600 रुपये आता है। एक बल्ब जलाता है वो उसको 500-600 रुपये आता है। इसलिए मेरी एडमिनिस्ट्रेशन डोडा से, डीसी साहब डोडा से रिक्वेस्ट है कि इसकी नज़रसानी करे, गरीब लोगों को क्यों लूटा जा रहा है। तीसरी बात यह है कि मैंने पिछली बार भी एक बताया था कि जो हमारी लाइट्स है, आ, लाइट्स जो आई थी कपेक्स बजट में 2023 में, जो वो लाइटें ख़राब हो चुकी हैं। कब की मैं कब का मैंने बताया भी था, परसों भी बताया था कि इन लाइटों को वापस कीजिए क्योंकि एक साल की गारंटी थी। ये लाइट्स जो थी इसमें भी तानाशाह बैठे हुए थे, इसमें हिस्सा ढूंढने की कोशिश की और उन्होंने हिस्सा लिया, क्योंकि ये बारह हज़ार रुपये की लाइट थी और हम गरीब लोगों को बाईस हज़ार में परचेज़ हुई। हम गरीब लोगों को लूटा जाता है, हमारी अवाम को लूटा जाता है। ये हमारा पैसा है, हमारी अवाम का पैसा है, इसको गलत इस्तेमाल किया है। और मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ, आपके चैनल के माध्यम से मैं एक लोगों तक मैसेज पहुँचाना चाहता हूँ कि आने वाला जो समय है उसको आप देखा देख के अच्छी तरह से दिमाग लगा के अपनी, अपने वोट का इस्तेमाल करें, क्योंकि आपको पता है कि जो भी आता है अपनी सीट के लिए, अपने मफाद के लिए लड़ता है। गरीब आवाम की आवाज़ को उठाने के लिए, दबाने के लिए यहाँ पर उठाया नहीं जाता है, दबाया जाता है। इसलिए मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ, आने वाला समय जो है आप तहे दिल से मेरा साथ दें। मैं आप लोगों की तरक्की और खुशहाली के लिए खड़ा हूँ। आप लोगों के मज़लूम और गरीब के लिए मैं हमेशा खड़ा रहता हूँ और हमेशा खड़ा रहूँगा। किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम होगी, किसी भी विषय में बात करनी होगी, किसी भी मसले में आप लोगों को का साथ देने के लिए मैं तैयार हूँ। दूसरी, मैं आपको ये मैसेज देना चाहता हूँ, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन डोडा डीसी साहब से मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, जो पिछले हमारे मकान आए हैं, मोदी सरकार ने जो लॉन्च किए हैं, यहाँ डिस्ट्रिक्ट हमारे पंचायत में जो भी मकान आए हैं उनकी अभी पेमेंट्स बकाया है। किसी को एक किस्त मिली है, किसी को दो किस्त मिली है, और जो बकाया है लोगों को पैसा, वो पैसा फौरी तौर से उनको मिलना चाहिए, क्योंकि गरीब आवाम जो है, किसी ने सरी जो है सीमेंट लाया है, उधार लाया है, किसी ने सीमेंट लाया है, किसी ने सरी लाई है। गरीब आवाम ने अपना पैसा लगा के वहाँ पे काम किया है, अभी तक उनको पैसा नहीं मिला है। बाकी मेरी आप लोगों से पुरज़ोर रिक्वेस्ट है, सभी पंचायत के लोगों से मेरी अपील है कि आप लोग आने वाले समय जो है, आने वाले समय जो है, उसको आप अच्छी तरह से दिमाग लगाकर और अपना नज़रसानी कर कर जो डेवलपमेंट की बात करेगा, जो गरीब आवाम की आवाज़ उठाएगा। मैंने हमेशा हमेशा गरीब आवाम की आवाज़ उठाई है, हमेशा इनके साथ हूँ, हमेशा रहूँगा। आगे भी आने वाले टाइम में जो भी आप लोगों के साथ आज तक हुआ है, ऐसा कभी नहीं होने दूँगा। इसलिए आपने मेरे ऊपर विश्वास करें, एक बार भरोसा करें। इसलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से लोगों तक ये मैसेज पहुंचाना चाहता हूं कि गरीब आवाम जो है, एक बार उसकी आवाज़ जो गूंजी है, यह अगर गूंज जाएगी तो दुनिया की कोई भी ताकत इसको रोक नहीं सकती है। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूं, आने वाला समय जो है उसको आप अच्छी तरह से यूटिलाइजेशन करें, अपना दिमाग से अपने अहम पाँच साल वोट आप देते हो, एक दान कर लेते हो पाँच साल वोट, किस लिए आप चाहते हो डेवलपमेंट होना चाहिए, हमारा एजुकेशन ठीक होना चाहिए, हमारे आंगनवाड़ी सेंटर ठीक होने चाहिए, हमारा घर घर में शौचालय बनना चाहिए, हमारे रास्ते ठीक होने चाहिए, इसलिए वोट दिया जाता है। तो आने वाला समय जो है, आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग आ, मैं गरीब आवाम की आवाज़ को उठाने पे सात साल हो गए हैं अभी तक। मैं आपके चैनल के माध्यम से लोगों तक यही मैसेज पहुंचाता हूं कि आप लोग मेरा साथ दें और आप लोग बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें और दिल से साथ दें। मैं आप लोगों के काम करने के लिए तैयार हूं। हर चीज़ जो मुमकिन हो सके मैं मैं कोशिश करूंगा इस कुरधार पंचायत में घर घर शौचालय बनना चाहिए, रास्ते बनने चाहिए, स्कूल ठीक होने चाहिए, एजुकेशन ठीक होना चाहिए, पानी आना ठीक होना चाहिए, लोगों के गरीब लोगों के जो बिल ज़्यादा आते हैं उनके ठीक होने चाहिए। मैं आप लोगों को बता दूं, विश्वास दिला दूं, एक बार मेरे साथ आप लोग जुड़े और मेरे ग्रुप, मेरा एक ग्रुप भी है मैं उस ग्रुप में डिबेट करता हूँ, हर साढ़े सात बजे लाइव आता हूँ, साढ़े आठ बजे तक। उसमें आप लोग सारे लोग, मैं आप रिक्वेस्ट करता हूँ उसमें आए और डेवलपमेंट की बात करें। बाकी मुझे तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, पुरज़ोर अपील है, हमारे नहरकोट से लेकर हड़ी तक, हड़ी लग तक जो पंचायत हैं, सात वार्ड हैं, मैं आप लोगों से मैं एक ही चीज़ बता रहा हूँ।
अभी मेरे साथ हैं हमारे ज़फ़र सर, जो कि अपकमिंग जो इलेक्शन आ रहा है, पंचायत इलेक्शन आ रहे हैं, तो इस चैनल के माध्यम को ये कहना चाहता हूँ इस चैनल के माध्यम से कि हमारे जो ज़फ़र सर हैं जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, इनको वोट एंड सपोर्ट करें। Thank you.